हेलो दोस्तों, मैं गई थी Panihati Utsav, जहाँ पे एक एक्वेरियम का शो हो रहा था, जिसके टिकट का प्राइस था फिफ्टीन रुपीज़। तो मैं एंट्री लिया और जाते ही मुझे ये सिल्वर अरवाना दिखने को मिली। ये कितनी ब्यूटीफुल फ़िश है देखिए, और कितनी बिग साइज़ है। इतनी बिग साइज़ अरवाना मैंने इससे पहले कभी नहीं देखा। मेरा तो दिल बहुत खुश हो गया इसे देख के। और उसके बाजू में कुछ एंजल्स फिशेस थे। और इसके बाद थे हमारे क्ले फिशेस, जिसको क्ले फिशेस या लॉबस्टर या झींगे क्या बोलते हैं मेरे को पता नहीं, आप जो बोलते हैं मेरे को कमेंट में ज़रूर बताना। ये इनको भी सब लोग बहुत अच्छे से देख रहे थे क्योंकि ये थोड़ा यूनिक लग रहा था सबको। या इसके बाद आता है हमारा सुंदर सा फ्लावर हॉर्न, जिसका हॉर्न बहुत ही बड़ा था। मुझे तो ये बहुत प्यारी लग रही थी, मुझे ऐसा दिल कर रहा था मैं इसको लेके अपने घर आ जाऊँ। और उसके बाद जो फ़िश थी मैं उसे देख इमोशनल हो गई, वो थी जायंट गुरामी, क्योंकि मेरे पास भी एक सेम जायंट गुरामी थी, लेकिन कुछ साल पहले उसकी डेथ हो गई। वो बहुत सालों से हमारे घर पे थी, आठ दस साल तो होंगे ही वो हमारे घर पे थी। और उसके बाद आता है डिस्कस, जिसे देख सब लोग बोलने लगे कि इनके साथ हम क्या ही डिस्कस करें भाई, मुझे तो बहुत हंसी आ रही थी। और उसके बाद सेंटर ऑफ the attraction था ये धुएंदार एक्वेरियम, जिसे देखते ही सब पागल हो रहे थे और सब इसकी तरफ खींचे चले आ रहे थे। यहाँ मुझे एक ब्यूटीफुल सी फ़िश देखने को मिली गप्पी का, आप देख सकते हो, देखा है तो हमको कमेंट में बताना। फिर देखिए यहाँ पे एक फ़िश थी जो मुझे घूर रही थी, जैसे इसे मेरा खून पीना है, देखिए कैसे देख रही है। फिर यहाँ पे हमारे ऑस्कर भाई साहब आ जाते हैं जो कि अपने ही मन में घूमते रहते हैं। और फिर ये क्या कौन सा चौपड़ वाला फ़िश था, मुझे अभी नाम याद नहीं आ रहा, लेकिन ये भी बहुत सुंदर थे। फिर देखिए एलिगेटर जैसी फ़िश, फिर ये कैट फिशेस नीचे सोए हुए हैं और ऊपर मैंगो ऑस्कर अपनी पार्टी चला रहे हैं और इनको उससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है, ये तो अपने तरह सोए हुए हैं। और मैंगो ऑस्कर बोल रहे हैं चलो तुम सो लो, मैं पार्टी कर लूँ। और फिर आता है हमारे नियॉन टेट्रा। नियॉन टेट्रा का कलर मुझे हमेशा अपनी तरफ खींचते हैं। Neon tetra is the most beautiful fish, मुझे लगता है ऐसा। फिर देखिए हमारा एक फिर सिल्वर अरवाना है, ये थोड़ा छोटा है पहले वाले से, शायद शायद नहीं, ये छोटा ही है, चुटकू सा अरवाना। फिर देखिए इसके बाद आता है हमारा और एक फ़िश। पहले तो मुझे लग रहा था ये देसी कोई फ़िश होगा, लेकिन फिर मुझे पता चला नहीं, ये विदेशी का ही कोई फ़िश है। फिर देख लीजिए यहाँ पे भी कितने सुंदर सुंदर पैटर्न वाले फिशेस है। ऊपर पफर फिशेस थी जो कि घूम रही थी। पफर फिश मुझे अच्छे तो लगते हैं, लेकिन मैंने सुना है इनमें जहर होता है, इसलिए मैं कभी ला नहीं पाई अपने घर। पफर फिश वैसे तो मुझे बहुत पसंद है और नीचे छोटे छोटे फिश भी मुझे बहुत अच्छे लग रहे थे। और इसके बाद आपको देखने को मिल जाएगा हमारे पैरेट को। पैरेट फिशेस भी बहुत ही खूबसूरत थे। और ऐसे ही हमने बहुत सारी मछली देखी, बहुत सारे मज़े किए और आप लोगों के साथ शेयर किया। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब।